अगेंस्ट ऑल ऑड्स क्या मतलब है इस बात का? तो सबसे पहले तो हमें ये जानना है कि अगेंस्ट ऑल ऑड्स का मतलब ये है कि ऑड्स यानी कि ऐसी सिचुएशंस जो आपके लिए अजीब हैं, जो आपके लिए फेवरेबल नहीं हैं, जो आपके लिए अच्छी नहीं हैं, जिसमें आपको प्रॉब्लम्स होती हैं, लेकिन इसके बावजूद उन सिचुएशंस के होने के बावजूद अगर आप ग्रो कर जाते हैं तो हम कहते हैं अगेंस्ट ऑल ऑड्स आप फाइनली ग्रो कर गए या आप डेवलप कर गए और आप जो है हार नहीं माने, ठीक है? Start by doing what's necessary, then do what's possible and, and suddenly you are doing the impossible. तो यहाँ पर एक व्यक्ति है फ्रांसिस ऑफ असिसी, इन्होंने कहा है कि शुरू करिए उन कामों के साथ जो करना ज़रूरी है, यानी नेसेसरी या नेसेसिटी वाली चीज़ों के साथ शुरुआत करिए, उसके बाद वो करिए जो आप कर सकते हैं, जो पॉसिबल है, एंड सडनली और कुछ समय बाद आपको क्या रियलाइज़ होगा कि आप ऐसे काम कर रहे हैं जो इम्पॉसिबल हैं। तो ऐसा हो सकता है कोई भी चीज़ कठिन होती है इसके पहले कि वो आसान बने, तो आप कोशिश करते रहेंगे, कोशिश करते रहेंगे, तो फाइनली आप वो चीज़ कर पाएंगे जो आपको सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट लगती है, ठीक है। तो चलिए हम नीचे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। You must be familiar with the words disable and physically challenged. आपने ज़रूर ऐसे वर्ड सुने होंगे जैसे कि डिसेबल्ड या फिजिकली चैलेंज्ड। तो डिसेबल्ड या फिजिकली चैलेंज्ड का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो हम में से, हमसे थोड़ा सा डिफरेंट है, उसके पास भगवान के दिए हुए वो सारे चीज़ें नहीं हैं, या हो सकता है कभी उसका पैर ख़राब हो, आँख ख़राब हो, या कुछ भी ऐसा हो सकता है। तो ये सब भगवान की बनाई हुई चीज़ें हैं और वो किसी को डिसेबल करता है अगर, तो उसको कुछ स्पेशल क्वालिटीज़ भी देता है। तो देखते हैं हम यहाँ पर क्या है। Disable Disabled is most generally accepted term to refer people with permanent illness or injury that makes it difficult for them to use any part of their body. तो disabled का मतलब होता है कि एक ऐसा टर्म, एक ऐसा वर्ड है ये जो ये डिफाइन करता है कि किसी व्यक्ति को कोई ऐसी बीमारी है जो परमानेंट है, जो ठीक नहीं हो सकती। देखो कुछ बीमारियां तो ठीक हो जाती हैं, जैसे आज के टाइम पे कोरोना है तो कुछ लोग तो उससे रिकवर कर जा रहे हैं, लेकिन रिकवरी इसकी है, रिकवरी रेट अच्छा है, तो वैसे लेकिन कुछ ऐसी बीमारियां हो जाती हैं लोगों को, कुछ ऐसे एक्सीडेंट के बाद कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं कि वो रिकवर नहीं हो सकती, ठीक है, वो ठीक नहीं हो सकती, तो वो परमानेंट इलनेस हो जाती है। और injury that makes it difficult, और एक ऐसी इंजरी हो जाती है जो कठिन बना देती है लोगों के लिए कि वो अपने बॉडी के किसी पार्ट को यूज़ कर पाए, यानी कि वो अपने पैर को यूज़ नहीं कर पाते, हाथ को नहीं कर पाते, कभी-कभी वो देख नहीं पाते हैं। तो इस तरह की बहुत सारी डिसेबिलिटीज़ होती हैं।
आगे हम पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है, कंप्लीटली और ईजिली। तो ये कह सकते हैं कि ईजिली या कंप्लीटली वो अपनी बॉडी के किसी पार्ट को यूज़ नहीं कर पाते। Challenged is a polite way of referring to somebody who has disability of some sort. तो चैलेंज्ड मतलब हम चैलेंज, फिजिकली चैलेंज्ड मतलब कि उनकी फिजिक ने, उनकी बॉडी ने उनको चैलेंज दिया है कि तुम जो हो इस कमी के साथ भी आगे बढ़ो, है ना। तो यहाँ पर एक बहुत पोलाइट वर्ड है, इसलिए हम इसको चैलेंज्ड बोलते हैं, क्योंकि चैलेंज मतलब क्या होता है कि किसी को चेतावनी देना। तो उन्हीं के बॉडी ने, उन्हीं की फिजिक ने उनको चैलेंज दिया हुआ है कि हम अब तुम्हारे साथ ही हैं, तुम्हारे साथ प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन तुम इसके साथ भी सर्वाइव करना सीखो, ठीक है। Here is a unit that will make you think about the exceptional group of people in the Midst. तो आज हम जिस यूनिट को शुरू कर रहे हैं इसमें हम तीन चैप्टर्स, तीन सेक्शंस को कवर करेंगे। तो आज हम फर्स्ट सेक्शन की बात करने वाले हैं और उसमें आपको पता चलेगा कि हमारे ही बीच में कुछ ऐसे लोग रहते हैं जो फिजिकली चैलेंज्ड हैं, लेकिन we really salute them क्योंकि वो अपनी उस चैलेंज के साथ सर्वाइव कर रहे हैं और बहुत अच्छे से सर्वाइव कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ Section 1 की हम बात करेंगे, I have a lot of sports to play. तो यहाँ पर कोई है जो कह रहा है कि मेरे पास अभी बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं जो मुझे खेलने हैं, I have a lot of sports to play. तो चलो नीचे क्या लिखा है इसको देखते हैं। If you meet with an accident and realize that you won't be able to walk again, would you accept the defeat and give up? तो आपसे पूछ रहा है राइटर, आपसे पूछ रहा है कि कभी आपको अगर ऐसा पता चले कि, अ, आपको, आपका एक एक्सीडेंट हो गया है और उसके बाद अब आप कभी भी चल नहीं सकते, तो क्या इस परिस्थिति के बाद आप हार मान जाएँगे, अ, या क्या आप गिव अप कर देंगे, या फिर आप सोचेंगे यार अब तो मैं कुछ कर ही नहीं सकता, भगवान ने मेरे साथ गलत कर दिया है, तो ऐसा क्या करके आप हार मान जाएँगे? और वुड you fight back, या आप वापस लड़ेंगे? Read this inspiring passage on a young woman with true, uh, true grit. तो यहाँ पर एक ऐसी यंग लेडी है जो एक बहुत इंस्पायरिंग है, जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, और ये एक रियल स्टोरी है। देखो मैं आपको दिखाती हूँ कि ये जो स्टोरी है ये कहाँ छपी थी। ये वो लड़की है जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और मैं आपको दिखाती हूँ कि, अ, ये जो पर्टिकुलर स्टोरी है ये कहाँ पर छपी थी। तो ये देखिए लिखा है द हिंदू। द हिंदू हमारे इंडिया का बहुत अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर है। अगर आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो आप द हिंदू के एडिटोरियल्स पढ़ सकते हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आपके इंग्लिश के इम्प्रूवमेंट के लिए, ठीक है। तो हम लोग द हिंदू के एक आर्टिकल को पढ़ रहे हैं। यहाँ पर एक आर्टिकल छपा है द हिंदू में, उसी की बात आज हम करने वाले हैं। क्या लिखा हुआ है? ऑलमोस्ट टेन ईयर्स अगो, लगभग दस साल पहले, कार्तिकी पटेल, तो एक लड़की है जिसका नाम है कार्तिकी, तो Kartiki Patel woke up in a hospital bed. तो उसकी आँख खुली जब वो हॉस्पिटल के एक बेड पर पड़ी हुई थी। And couldn't feel her legs, और उसको क्या रियलाइज हुआ कि उसके पैर तो कहीं महसूस ही नहीं हो रहे, पैर कहाँ गए।
She relieved though that they were still there है ना? लेकिन जो है, उसको बहुत बेटर फील हुआ कि नहीं नहीं, पैर है, उसको रिलीफ फील हुआ। रिलीफ मतलब उसको थोड़ा सा वरी मतलब अब उसकी टेंशन ख़त्म हो गई है, रिलीव्ड है वो, क्योंकि उसने देखा कि नहीं नहीं, पैर है पैर है है ना? She had been on the road trip with her cousin to Gujarat. वो जा रही थी वाया रोड गुजरात जा रही थी अपनी कज़न के साथ। When at turning the car went off the road तो एक मोड़ पर टर्निंग एट अ टर्निंग एक मोड़ पर कार जो है थोड़ा रोड से नीचे थोड़ा सा डिस्प्लेस हो गई और नीचे की तरफ़ चली गई। Down an eight foot drop और आठ कदम तक वो नीचे गाड़ी जो है चली गई। इसके आगे लिखा है एंड सोमर सॉल्यूटेड सोमर सॉल्यूटेड का मतलब होता है कि कार जो है पूरी पूरा रोल हो गई, पूरी घूम गई, पलट गई, ठीक है? I was sitting in the back तो कार्तिकी पटेल कहती है कि वो पीछे बैठी हुई थी and my foot and sorry my feet got badly hurt और यहाँ पर उनके पैर बहुत बुरी तरीके से हर्ट हो गए। I thought amputation was the worst that could happen at that point तो कार्तिकी पटेल सोचती हैं कि एम्प्यूटेशन एम्प्यूटेशन का मतलब होता है कि किसी के पैरों को काट देना, क्योंकि वो पैर अब इतने ख़राब हो गए हैं कि अगर वो रहेंगे तो और तकलीफ़ देंगे, इसलिए उसको काट देना। तो कार्तिक पटेल को लगता है कि ये जो एम्प्यूटेशन है, पैरों को कटवा देना जो है, वो और भी ज़्यादा वर्स्ट है, बहुत ख़राब चीज़ है जो उस समय पर हो सकती थी। I thought I could exercise and get back तो कार्तिकी पटेल को महसूस हुआ कि उसे एक्सरसाइज करना चाहिए और वापस से ठीक हो जाना चाहिए get back on my feet और दोबारा से चलने फिरने लगना चाहिए। ठीक है? तो उसको लगता है कि उसे वापस से अपने पैरों पे चलने लगेगी अगर वो एक्सरसाइज करेगी तो। क्योंकि एक्सरसाइज करने से जनरली हम बेटर कंडीशंस में आ जाते हैं। ठीक है? तो आपको पता होगा जो बाबा रामदेव हैं, जो योगा के लिए जाने जाते हैं, बहुत सारी एक्सरसाइज बताते हैं वो, है ना? तो वो जो थे पैरालिसिस अटैक हो गया था उनको, पता है? उनके हाफ़ बॉडी पैरालिसिस थी। हाफ़ बॉडी उनकी मूव ही नहीं कर सकती थी कभी, लेकिन उन्होंने योगा कर करके उसे ठीक कर लिया। तो आप भी अगर ऐसा योगा करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे तो आप भी अपनी बॉडी के बहुत सारे पार्ट्स को दोबारा से ठीक कर सकते हैं, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम है या दर्द है, ठीक है? तो यहाँ पर कार्तिकेय पटेल को भी यही लगता है कि मैं जो हूँ ऐसा ही करूँगी, चल के नॉर्मली एक्सरसाइज करूँगी और ठीक हो जाऊँगी, अपने पैरों पर चलने लगूँगी। That what's that's what people kept telling me और यही सब बातें कार्तिकी पटेल को बाकी लोग भी कह रहे थे कि एक्सरसाइज करोगी तो ठीक हो जाओगी। But when I finally asked the doctor, he said, did nobody tell you that you are not, you are never going to walk again? पर उसने जब डॉक्टर से इस बात को डिस्कस किया तो डॉक्टर ने कहा, क्या किसी ने तुमको बताया नहीं कि तुम कभी भी अपने पैरों पर अब चल नहीं सकोगी? इतना सीवियर एक्सीडेंट हो गया था कार्तिकी पटेल का कि अब वो अपने पैरों पर चल ही नहीं पाएँगी कभी। एक ऐसा टाइम उनकी लाइफ में आ गया था।
Kartiki explained in the conversational tone that her spine had been broken and the spinal cord severed. That was a big blow. I lost heart for some time. तो कार्तिकी पटेल को पता चला कि आ, मतलब वो कभी चल नहीं सकेंगी। इसके बाद कार्तिकी पटेल अपने कन्वर्सेशन में ये भी बताती हैं कि उनका जो स्पाइन है, जो उनकी बॉडी का जो स्पाइन है, वो भी पूरी तरीके से टूट चुका है। स्पाइनल कॉर्ड बहुत बुरी हालत में पहुँच चुकी है और उनका जो एकदम एक पल के लिए उनकी जो है हार्ट बीट रुक गई कि अरे बाप रे, मेरी तो कंडीशन बहुत क्रिटिकल है और मैं कैसे सर्वाइव करूँगी। ठीक है? Kartiki had always been enthusiastic about sport playing basketball in the college अगर हम कार्तिकी पटेल की बात करें तो ये हमेशा बहुत एक्साइटेड रही हैं, बहुत खुश रही हैं और हमेशा चाहा है इन्होंने कि स्पोर्ट्स खेलते रहें। तो उन्होंने अपने कॉलेज टाइम में बास्केटबॉल बहुत खेली है, ठीक है? अब देखो यहाँ पर क्या है playing basketball in the college in Mumbai. तो मुंबई में जब ये कॉलेज में थी तो ये बास्केटबॉल खेला करती थी, ठीक है? Even bunking lectures to put more than eight hours of practice every day. यहाँ तक कि <clears throat> पढ़ाई पर इनका फोकस बहुत कम था तो पढ़ाई को बंक करके, पढ़ाई को छोड़ के क्लासेस बंकिंग करती थी और क्लासेस बंक करके क्या करती थी, आठ आठ घंटे तक प्रैक्टिस करती थी स्पोर्ट्स की हर दिन। Even when she lost her parents, यहाँ तक कि अब कार्तिकी पटेल के साथ एक और बुरी सिचुएशन है कि इनके पेरेंट्स भी नहीं हैं। Her mother died when she was in class twelfth. तो वो क्लास ट्वेल्थ में थी तभी उसकी मम्मा की डेथ हो गई। And her father in her final under graduate year. और जब वो अंडर ग्रेजुएशन कर रही थी, या कह सकते हैं ग्रेजुएशन कर रही थी, जैसे लोग करते हैं बी कॉम या बी बी ए करते हैं, बी एस सी करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उसके फाइनल ईयर में जब वो थी तो उनके फादर की भी डेथ हो गई थी। She had kept playing, पर वो खेलती रही। I guess it was me trying to cope with all the time I had with no one to tell me to study, do things. तो यहाँ पर शायद कार्तिकी पटेल एक दो बातें कहती हैं। एक तो कि वो जो उनकी सिचुएशन थी कि उन्होंने अपने पेरेंट्स को खो दिया था, तो उस सिचुएशन से कोप अप करने के लिए, उस सिचुएशन से रिकवर करने के लिए वो खेलती थी कि उनका माइंड थोड़ा डाइवर्ट हो। और दूसरी चीज़, उनका खेलने का ये रीज़न भी था कि जो हमारे पेरेंट्स होते हैं वो हमको हमेशा कहते हैं बेटा पढ़ लो, बेटा पढ़ लो, कहते रहते हैं ना, लेकिन उनके पेरेंट्स ही नहीं थे कि उनको बताएँ कि ये कर लो वो कर लो, तो उनको कभी किसी ने कुछ बताया नहीं, इसलिए वो आज़ादी से वही काम करती रही जो उनको पसंद था और वो खेलती रही, ठीक है। तो उनका पूरा का पूरा एक जो फोकस है वो स्पोर्ट्स की तरफ है। After finishing college and post graduation she got a job. जैसे उनका कॉलेज ख़त्म हुआ, उनका पोस्ट ग्रेजुएशन ख़त्म हुआ, उन्हें एक जॉब मिल गई। और जॉब कौन सी थी? IT related back office work. तो मतलब एक IT sector में, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी के सेक्टर में वो बैक ऑफिस में ऑफिस वर्क करती थी, ठीक है। A year later the accident happened, she was 25. एक साल के बाद उनका एक्सीडेंट हुआ और जब उनका एक्सीडेंट हुआ तो वो कितने साल की थी? 25 इयर्स की थी। A senior colleague who lived with multiple sclerosis pushed her to return to work.
अब स्क्लेरोसिस की बात करें तो ये एक तरीके की मेंटल डिजीज़ है। तो वो यहाँ पर सोच रही हैं कि उनकी एक सीनियर थी जिसको बहुत सारी मेंटल डिजीज़ेस हो गई थी। उस मेंटल डिजीज़ में होता क्या है कि एक इंसान जो होता है, कुछ समय के बाद उसका दिमाग काम करना बंद कर देता है। इसके बाद उसको ना कोई फीलिंग होती है, ना वो अपनी बॉडी का मूवमेंट कर पाता है और वो एकदम से लॉस्ट हो जाता है। तो वो उस अपने कलीग के बारे में सोचने लगी कि उसको भी ऐसी कोई प्रॉब्लम हो गई थी। और उसके बाद लेकिन फिर भी वो उसने रिकवर कर लिया। और वो वापस अपने काम वाम पर लग गई, जो भी सीनियर थी या सीनियर था, जो कोई भी था, तो उसके बारे में सोच रही थी। तो यहाँ पर देखो, जब किसी के साथ कुछ बुरा होता है ना तो और भी नेगेटिव चीज़ें आपको पूरी चारों तरफ से घेरने लगती है। तो उनको बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें घेर रही हैं। तो ये सब चीज़ें इनके साथ भी हुआ। बट अब कार्तिकी पटेल क्या करेंगी? Pushed her to return to work. तो इन्होंने ये डिसाइड किया कि भाई मैं वापस काम पर जाऊंगी। Four month later she did. तो उसने ये डिसाइड किया कि भाई बाकी लोग भी तो रिकवर करते हैं और काम पे चले जाते हैं, तो उसने ये डिसाइड किया कि चलो मैं भी जो हूँ वापस चली जाऊंगी। चार महीने बाद वो वापस अपने काम पर चली गई। ठीक है। It took my mind off a lot of negative thoughts that kept coming in my head when I lay in the bed, she says. तो वो कहती हैं कि जब वो बेड पर थी, जब वो बिल्कुल नहीं, कहीं कुछ भी नहीं कर सकती थी, जा नहीं सकती थी, आ नहीं सकती थी, चल नहीं सकती थी, तब उनके माइंड में जो नेगेटिव थॉट्स होते थे वो बहुत ज़्यादा होते थे। लेकिन अब क्योंकि वो वापस काम पे हैं तो उनके नेगेटिव थॉट्स कुछ कम हैं, पहले से काफ़ी रिड्यूस हो चुके हैं। अब देखो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है, sports was far from her mind at that time, but a few years in the job she was getting bored. तो यहाँ पर क्या होता है कि स्पोर्ट्स की तो वो एकदम मतलब फ़ैन थी, खाली वो स्पोर्ट्स के लिए ही उन्होंने अपना पूरा लाइफ डेडिकेट कर दिया था। और अब उनके सामने एक ऐसी सिचुएशन आ गई है कि वो स्पोर्ट्स पे ध्यान ही नहीं दे सकती क्योंकि उनके पास पैर ही नहीं है। और मैक्सिमम स्पोर्ट्स जो है आपके पैर को सही मांगते हैं ना। कोई भी स्पोर्ट्स, आप स्विमिंग भी कर रहे हो अगर, तो उसमें भी आपको पैर का मूवमेंट करना है, साइकिलिंग कर रहे हो तो पैर का मूवमेंट करना है, बास्केटबॉल है तो पैर का मूवमेंट है, बैडमिंटन है तो उसमें भी आपको कहीं ना कहीं पैर का मूवमेंट करना है। तो यहाँ पर उनके पैरों ने उनका साथ छोड़ दिया, तो अब वो स्पोर्ट्स के बारे में तो सोच ही नहीं सकती थी, है ना। Sports sports was far from her mind, तो स्पोर्ट्स उनके दिमाग से का कोसों दूर जा चुका था। <clears throat> But a few years in the job she was getting bored. पर कुछ ही साल बीते उनके ऑफिस वाली जॉब में, जो बैक ऑफिस का काम वो करती थी, वो बोर होने लगी। I was happy to be earning and be on my feet again. वो खुश थी कि वो कमा रही थी और अपना पालन पोषण कर रही थी, अपनी केयर कर सकती थी, अपने लिए अर्न कर सकती थी। But I was doing the same thing every day. पर उनको लगता है कि वो हर एक ही काम को हर दिन कर रही हैं, हर दिन एक ही काम कर रही हैं। And uncle had suggested she take up swimming, takes up swimming and she now took up on it. तो एक अंकल ने उनसे कहा कि तुम्हें स्विमिंग करना चाहिए, और जब उन्होंने स्विमिंग के लिए कहा तो उन्होंने उसको किया। तो she finally decided कि हाँ भाई मैं करूँगी, ठीक है।
Once she picked it up, her competitive streak took over and she entered competition and won several medals. सोचो बिना पैर के जिसके पास पैर नहीं है वो स्विमिंग करने लगी लड़की। और इसके बाद वो एक कॉम्पिटिटिव स्ट्रीक पे स्विमिंग करने लगी। कॉम्पिटिटिव स्ट्रीक का मतलब होता है एक कंपटीशन के उद्देश्य से कि वो कंपटीशन में पार्टिसिपेट करेंगी और इतना ज़्यादा वो हार्डवर्क करेंगी कि वो बाकियों से बेहतर हो जाएँगी। और ऐसा करने के बाद वो सच में बाकियों से बेहतर हो गई और वो कॉम्पिटिशन में एंटर करी और वो बहुत सारे मेडल्स जीती। It was swimming meet it it was at swimming meet that Kartiki met the chairperson of Wheelchair Basketball Federation of India WBFI. तो ये स्विमिंग का ही टाइम था, स्विमिंग का ही कोई कंपटीशन रहा होगा जिस कंपटीशन में कार्तिकी गई हुई थी और वहाँ पर उनकी मुलाकात हुई एक चेयरपर्सन से, एक हेड से। कहाँ के हेड थे वो? व्हील चेयर बास्केटबॉल फेडरेशन के। तो वो एक ऐसे व्यक्ति थे जो व्हील चेयर बास्केटबॉल को ऑर्गेनाइज कराते थे और उसके हेड थे। तो W B F I wheel chair basketball federation of India है, ठीक है। तो उसके हेड से मिली, who told her about the national championship in Chennai, जिन्होंने कार्तिक को बताया कि चेन्नई में एक नेशनल लेवल पर एक स्पोर्ट्स होने वाला है व्हील चेयर पर बास्केटबॉल खेलने का, ठीक है। Kartiki landed up there but found that there was no women basketball player yet. तो कार्तिकी चेन्नई गई वो गेम देखने के लिए, लेकिन जब वो वहाँ पहुँची तो उन्होंने देखा कि उस बास्केटबॉल प्लेयर्स में से कोई भी लड़की नहीं थी, सारे के सारे मेल कैंडिडेट थे, there was no girl, right. तो fortunately a group of army veterans from Pune encouraged her to take her love for sports further. अब यही उसको ऐसे लोग मिलने लगे, कंटिन्यूसली उसकी मुलाकात ऐसे ऐसे लोगों से होने लगी जो इसको मोटिवेट करने लगे कि हाँ आप स्पोर्ट्स के लिए दोबारा से स्टार्ट करो। तो उन्हें आर्मी के कुछ लोग मिले पुणे में जो जिन्होंने उसको इनकरेज किया कि आपको अपने जो स्पोर्ट्स के प्रति जो आपका प्यार है उसको आगे बढ़ाना चाहिए। She started to play wheelchair badminton और अब यहाँ पर कार्तिकेय ने, कार्तिकी ने अपना जो है व्हील चेयर बैडमिंटन स्टार्ट किया, मतलब वो बैडमिंटन खेलेगी व्हील चेयर पर बैठे बैठे। Soon she won the national three nationals three years in a row and represented India in para tournament abroad, even winning a bronze medal in in Spanish Open. तो इसके बाद उन्होंने बैडमिंटन खेलना शुरू किया और तीन साल तक वो इसको रिप्रेजेंट करती रही और उसके बाद वो जो है इंडिया को रिप्रेजेंट करने पैरा टूर्नामेंट में, जैसे टूर्नामेंट्स होते हैं ना, ओलंपिक्स होते हैं, तो पैरा ओलंपिक्स भी होता है। पैरा ओलंपिक्स वो होता है जो फिजिकली डिसेबल्ड होते हैं उनके लिए होता है। तो पैरा ओलंपिक्स क्यों कहते हैं? क्योंकि फिजिकली डिसेबल्ड का, डिसेबल्ड लोगों का जो होता है खेल होता है यहाँ पर। तो ये जो है पैरा टूर्नामेंट में गई और ये फॉरेन गई, वहाँ पर जाकर इन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया। Even winning a bronze medal in the Spanish Open, और ये जो है ब्रॉन्ज मेडल वहाँ से जीत कर भी आई, खाली हाथ नहीं लौटी, ब्रॉन्ज मेडल जीत के आई स्पेनिश ओपन में, ठीक है।
Meanwhile, WBFI was just beginning to get more women on the court and an Indian team was forming. So I took up basketball again, that was 2017. और साथ ही साथ जब उसे पता चला कि WBFI जो ये wheel chair basketball federation of India है, ये जो है एक टीम बना रहा है वुमेन की बास्केटबॉल के लिए, तो इन्होंने सोचा ठीक है चलो मैं ज्वाइन करती हूँ और मैं दोबारा से बास्केटबॉल खेलूंगी, क्योंकि जब वो कॉलेज में थी तब बास्केटबॉल उन्होंने खेला था, लेकिन अब जब उनका एक्सीडेंट हो गया है तब से उन्होंने बास्केटबॉल छोड़ दिया, लेकिन वो दोबारा से ज्वाइन करने का सोच रही थी। और ये था ईयर 2017 जब उन्होंने दोबारा से बास्केटबॉल को स्टार्ट किया। ठीक है, Kartiki says that the wheelchair basketball is tougher than playing the game on your feet. Kartiki कहती हैं कि बास्केटबॉल को व्हील चेयर पर खेलना बहुत ज़्यादा टफ है। अपने पैरों पर बास्केटबॉल खेलना ईजी था, <clears throat> लेकिन व्हील चेयर पर बास्केटबॉल खेलना टफ है। क्यों? You have to control the ball with your hands and also move the wheel chair with your hands. तो यहाँ पर क्योंकि उस समय क्या होता था, आप तो पैरों से चल रहे हो और बास्केटबॉल पे ध्यान दे रहे हो, बास्केटबॉल को अपने हाथों से हैंडल कर रहे हो, लेकिन यहाँ पर क्या होता था, बास्केटबॉल को भी हैंडल करना है, बॉल को भी हैंडल करना है अपने हाथों से और व्हील चेयर भी अपने हाथों से चलानी है, तो ये एक डिफिकल्ट जॉब हो जाता था। A year later, getting the chair to do her bidding, uh, do her bidding on the court is still work in progress. तो अब यहाँ पर लिखा हुआ है बिडिंग, तो बिडिंग का मतलब आपको यहाँ पर कहा जा रहा है do her bidding का मतलब getting the chair to move the way she wanted. तो अभी भी व्हील चेयर का उनको एक्सपीरियंस तो है नहीं, अभी वो रिसेंटली उनको कहीं ना कहीं ये, अ, एक्सीडेंट मिला है, उनका पैर खराब हो गया है, तो व्हील चेयर चलाना सीख रही हैं, उसमें थोड़ी और एक्सपर्ट हो रही हैं और अभी भी उनका काम चल रहा है। तो getting the chair to do her bidding, अपने हिसाब से, टू do her bidding मतलब अपने हिसाब से अपनी चेयर को चला पाएँ, इसकी प्रैक्टिस अभी भी प्रोग्रेस में थी। I can shoot from the close but not yet even from the free throw line. तो वो कहती हैं कि वो बास्केटबॉल बा, मतलब बास्केट में बॉल डाल लेती हैं अगर वो पास होती हैं तो, लेकिन दूर से जहाँ से बा-, बॉल को बास्केट में डालना है वहाँ से उनके लिए अभी भी डिफिकल्टी आ रही है। <clears throat> When you are standing it all comes from your knees right. क्योंकि उन्होंने जब बास्केटबॉल लास्ट टाइम खेला था तब उनके पैर सही थे और वो खड़े होकर खेलती थी, तो उनको ये एक्सपीरियंस है कि जब आप खड़े खड़े बास्केटबॉल खेलते हो तो अपनी नीज, अपने घुटनों के पास से आप बॉल को ऊपर ले जाते हो और वहाँ से फेंकते हो। In a wheel chair it has come from your waist, your torso. तो यहाँ पर कुछ चेंजेस हुए हैं क्योंकि व्हील चेयर से आपको उसे अपनी कमर के पास से ऊपर फेंकना पड़ता है, ठीक है। That fitness is not there yet. और कार्तिकी पटेल कहती हैं कि अभी भी वो फिटनेस उनके अंदर नहीं आई है। I need to develop a stronger back and abs. तो यहाँ पर वो अपने ऊपर एक्सरसाइज करके अच्छा स्ट्रॉन्ग बैक और एब्स बनाना चाहती हैं। She quit her job in 2015 and registered for master's degree in social entrepreneurship.
उन्होंने 2015 में अपनी जॉब छोड़ दी, ठीक है, छोड़ दी थी और एक मास्टर डिग्री उन्होंने लेना स्टार्ट कर दिया था जो कि सोशल एंटरप्रेन्योरशिप की ओर फोकस कर दी थी। एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब होता है बिजनेस, एक तरीके से बिजनेस वुमेन वो बनना चाहती थी, वो भी सोशल सोसाइटी की वेलफेयर के लिए। मतलब यहाँ पर दो चीज़ें होती हैं, एक तो अर्निंग प्रॉफिट और along with social motive, social welfare. तो सोशल वेलफेयर, लोगों की भलाई के लिए वो बिजनेस करना चाहती थी। She is also testing a new business idea, adaptive, adaptive fitness classes for paraplegics. तो यहाँ पर वो ये चाहती थी कि वो लोगों को जो है फिटनेस के लिए, जो लोग पैर हाथ से कहीं ना कहीं पैरालिसिस या डिसेबल्ड हैं, उनको कहीं ना कहीं हेल्प करना चाहती थी और चाहती थी कि वो इस तरीके का कोई बिजनेस चलाएं। She had also finished her first set of scuba lesson with just the open water dive to be done before she get her certification. तो यहाँ पर उन्होंने अपने स्कूबा लेसन, स्कूबा का लेसन, स्कूबा क्या होता है? स्कूबा मतलब होता है अंडर वाटर स्विमिंग, पानी के अंदर स्विमिंग करना, ठीक है। तो उन्होंने अपने स्कूबा लेसन्स को भी पूरा कर लिया था और अब उन्हें जो है ओपन वाटर में डाइव करना सीखना था। उसके बाद उन्हें स्विमिंग का भी सर्टिफिकेशन मिल जाता, सर्टिफिकेट मिल जाता, ठीक है। तो ये है कार्तिकी पटेल और ये जो कार्तिकी पटेल हैं, ये देखिए ये व्हील चेयर पे हैं और यहाँ पर ये बास्केटबॉल खेल रही हैं, ठीक। There Then there is a cycling. She bought herself a tricycle with the intention of joining a Manali Khardungla ride with other people with disabilities, but says, I don't think I can do it right away. I'm thinking to do a 100 kilometer ride first. तो कोई स्पोर्ट्स उन्होंने छोड़ा नहीं। डिसेबिलिटी के बाद उन्होंने स्विमिंग किया, उन्होंने बैडमिंटन खेला, उन्होंने बास्केटबॉल खेला एंड फाइनली वो अपने लिए एक साइकिल लेकर आई हैं और वो ट्राई साइकिल लेकर आए। हम लोग तो बाई साइकिल चलाते हैं ना, बाई साइकिल में से जिसमें दो पहिए हों, दो व्हील्स हों, लेकिन ट्राई साइकिल जिसमें थ्री, थ्री व्हील्स हों। तो उन्होंने अपने लिए ट्राई साइकिल भी खरीद ली है और वो चाहती हैं कि मनाली का डुंगला राइड में वो पार्टिसिपेट करें बाकी डिसेबल लोगों के साथ में। उनको लगता है अभी वो साइकिलिंग में बहुत अच्छी नहीं है तो she can do it right away, मतलब, अ, उनको लगता है कि अभी वो बहुत अच्छे से नहीं कर पाएंगी, इसलिए वो स्टार्टिंग में 100 किलोमीटर की राइड लेना चाहती हैं। इन दिसंबर 2017 कार्तिकी गॉट मैरिड। तो 2017 दिसंबर की अगर हम बात करें तो दिसंबर में कार्तिकी की शादी हुई। अब कार्तिकी पटेल बताती हैं कि I met Harman when I was first join, when, when I first join the work. तो यहाँ पर कार्तिकी पटेल, तो कार्तिकी पटेल कहती हैं कि जब उन्होंने जॉब ज्वाइन किया था पहली बार तो तभी वो जो है हरमन, जिन जो उनके हस्बैंड हैं, उनका नाम हरमन है, उनसे मिली थी। After my accident he took care of me and was always with me. और वो बताती हैं कि उनके एक्सीडेंट के बाद हरमन ने उनका हमेशा ध्यान रखा और हमेशा उनका साथ दिया।
That's when it all started और यहीं से बात स्टार्ट हो गई। She insisted she isn't good enough with the words to describe the relationship और हरमन उन्होंने ये भी बताया कि वो इतना अच्छा एक्सप्रेस नहीं कर पाएँगी क्योंकि वो इतना अच्छा एक्सप्रेशन नहीं दे सकती इस बात को लेकर कि उनका हरमन के साथ क्या रिलेशनशिप है और हरमन कैसा है। But her bland tone bland tone का मतलब होता है एक ऐसी टोन जिसमें ना कोई इमोशन है ना कुछ, बस बोल रहे हैं सिंपल वे में। तो एक bland tone belies the hint of smile that sits around her lips and broaden until it splits her face और वो जिस तरह से इस बारे में बता रही थी, सभी आसपास के लोग हंसने लगे स्माइल करने लगे और इस कारण से कार्तिकी पटेल को भी हँसी आ गई और वो भी हंसने लग गई। What next तो अब इंटरव्यूअर जो है, जो द हिंदू का यहाँ पर छपा है ना तो एक इंटरव्यू है। इंटरव्यू ने पूछा कि अब आप नेक्स्ट क्या करना चाहते हो? Any plan to start a family क्या आप अपनी फैमिली स्टार्ट करना चाहते हो? I would love to तो कार्तिकी कहती है हाँ बिल्कुल, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। Maybe when we are a little more settle लेकिन जब हम थोड़े से और सेटल हो जाएँगे तब। टिल then तब तक I have a lot of sports to play तो देखो, यही वो लाइन है जो उसका टाइटल है। I have a lot of sports to play मेरे पास बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं अभी खेलने के लिए। I haven't written them down मैंने उसे लिख के नहीं रखा है। I should write them and tick them off one by one मुझे उन्हें लिख लेना चाहिए और एक एक करके टिक करना चाहिए कि हाँ ये हो गया, ये हो गया और इस तरीके से हमें करना चाहिए। The next check box is ready next वो क्या करने वाली हैं? वो रेडी है। इन अर्ली फेब्रवरी 2018 2018 2018 के बिगिनिंग में she was selected captain of India's women basketball team for Asian Para Games qualifiers in Bangkok in March. तो 2018 के फरवरी में जो बैंकॉक में पैरालंपिक्स होने वाला है, पैरा गेम क्वालिफायर्स होने वाला है एशिया का वुमेन बास्केटबॉल, उस टीम की वो कैप्टन बनी। What is next? The 2020 Paralympics. I plan to go even if I don't get to participate. तो कार्तिकी पटेल कहती हैं कि और उसके बाद 2020 में जो पैरालंपिक्स होगा उसमें मैं ज़रूर जाऊंगी, भले मैं पार्टिसिपेट ना करूं पर जाऊंगी ज़रूर। I am taking it one of the tournament at a time, और मैं इसे बहुत इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट मानती हूँ उस टाइम के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो राइटिंग है ये हमें मिली थी एक द हिंदू के न्यूज़पेपर से।